हेलो हेलो दोस्तों मैं हूँ आपका अपना चेक गरू अभिशेक तेलंग और मैंने आइकू नियो 7 के बारे में बहुत सुना बहुत रिव्यू देखे लेकिन जब मैंने इसे खुद परसनली यूज किया न तब मुझे तो बिलकुल अलग टाई भी फीलिंग आई तो चलो ट बहिए डिजाइन में तो आइकू की टीम ने एकदम गॉड लेवल आइकू यूज किया है डिजाइन टीम को कोई काम ही ने दिया और मोटा पैसा बचाया शकल देखो इसकी एकदम वो जुड़वा टाइपस है और वो न्यूस पेपर में फाइंड डिफरेंस वाला गेम आ के अराउंड ग्लास वाली लेयर को मेटल से रिप्लेस कर दिया है बहुत असान किया मतलब क्या आपने डिजाइन में चेंज किया है बाकी डिफरेंस मुझे तो दिख नहीं रहा है आपको दिख रहा हो तो बताईएगा एक्जाक बटन प्लेस्मेंट है और बिल्ड क्वाल क्या कर रहा है मतलब गेमर्स का स्लीप यार तो हेटफोन जैक से होता है और वही आपने दिया नहीं है और कह रहे हैं इसको गेमिंग फोन वाह। गेम्स जो आप सोच सकते हैं मैंने सभी के लिए और honestly गेमिंग में तो मुझे कोई कंप्लेंट देखने को नहीं मिली एक्सपिरियंस स्मूध है लेकिन जो आइकू ने गेमिंग फीचर दिया है या गेमिंग फीचर के नाम पे कुछ एक्स्रा फीचर दिये हैं जैसे 4D गे पर पराब आगलें फालडोने जो और हिन्वा होता बाड़ की जैसे आजए लो पीचर गोर एक और दियू और यूज यहाए सब और इक verbs आ गिमिकी feature है फिर चाहे वो IQ के अंदर हो या किसी भी phone के अंदर हो बागी day-to-day task भी ठीक है लेकिन मुझे fun touch OS बिलकुल भी fun नहीं लगा bloatware इतना भरा हुआ है कि पूछे नहीं and most importantly वो hot apps and hot games का folder है ना क्या करो चाहे प्यों और software में एक चीज जो मुझे अच्छी नहीं लगी वो है poor optimization of high refresh rate इसकी display के बारे में बात मैं detail में बात करता हूँ लेकिन उसके पहले ये जान लीजिए कि इसकी screen 120 hertz के refresh rate के साथ आती है लेकिन पूरे user interface पे बहुत poorly implement किया गया है मतलब refresh rate की अगर हम बात करें YouTube हो गया, gallery हो गई, photos हो गई, clock dialer हो गया सारी की सारी app 60 या 90 hertz पे ही चलती है जो कि बहुत ही जादा irritating है मतलब इसे 120 hertz market क्यों ही कर रहे हो IQ भाया जब 120 hertz और आगे asterix लगाना था ना क्योंकि terms and condition के साथ ही तो आप 120 hertz का refresh rate चला रहे हैं इसमें उपर से कोई भी protection नहीं दी है इसमें अब बंदा gaming की frustration में अगर phone पे थोड़ा सा pressure डाल दे तो आपके phone का तो game over लग गई, good bye, tata हो गया और performance में भी यह सिर्फ average IQ भी रखता है और average इसकी CPU की वज़े से मिला नहीं तो मैं इसे अंडे देता अपने hot apps और hot games वारे folder में omelette बनाने के लिए चलो detail में बात करी लेता हूँ display की 6.78 inch का amoled screen है जो center में इस punch hole के साथ आता है 120 hertz का terms and condition वाला refresh rate है और brightness भी ठीक ठाक है under display fingerprint scanner phone को अच्छे से protect करता है लेकिन जैसे मैंने बोला कि इसकी screen पे कोई protection नहीं है और यह 30,000 रुपए का phone है anyway movie watching experience भी ठीक था price का according viewing angles भी अच्छे थे video streaming experience बेटर करने के लिए इसमें stereo speaker दिया है उपर दिये गए हुए earpiece को secondary speaker बनाया गया है और जैसा नाम वैसा काम left and right channel मतलब एक दम imbalance है समझी नहीं आता और display और speaker के मामले में iqoo को भाई बहुत improve करना पड़ेगा camera की बात तो बाहर ही अच्छी लगती है अब iqoo के ऊपर तो वीवो का हाथ है camera processing के मामले में और वीवो की संगत का असर दिखता भी है negative वे में जादा positive वे में कम positive तो यह है कि dynamic range इसके camera की काफी अच्छी है लेकिन negative यह है कि camera moody बहुत मतब girlfriend से भी जादा मूद मन करेगा तो अच्छी photo लेगा नहीं करेगा तो highlights को ऐसा highlight कर देगा कि कुछ दिखे ही ना उसके अलावा skin थोड़ी सी white कर देता है artificial जैसी बना देता है और आपको थोड़ा खुबसूरत बनाता है क्यों को पसंद आईगी मेरे को नहीं पसंद आती मेरे को natural images जादी अच्छी लगती है मतलब इसे selfie लेने पर यह लगा कि मेरी मेरी शकल में क्या बुराई यह वही पर भी आप लोगों ने बहुत प्यार दिया था और अभी भी बहुत दे रहे हो YouTube के ऊपर मुझे प्यार लेकिन फिर भी यह IQ जो है ना फोटो में मेरे को मेरे जैसा नहीं किसी और के जैसा दिख तीसरा कैमरा भी 2 Megapixel वाला ही कैमरा है बाकी दोनों कैमरे जो हैं 2-2 Megapixel वाले बक्वास है लास्ट टाइम 8 Megapixel वाला अल्ट्रा वाइड कैमरा था ना वही दिया था आईकू आपने बेटर नहीं कर सकते थे तो वही वाला ही दे देते ना मतलब यहाँ पर पैसा बचाने क लेकिन जो यह आईकू वाला OIS है वो एकदम फर्जी है बेकार है किसी काम का नहीं डियर आईकू पबलिक का आईकू इतना भी टेस्ट मत कीजिए और पबलिक का आईकू इतना कम भी नहीं है कि वो OIS और EIS में डिफरेंस ना समझे इन शॉर्ट इसमें भी बिलो एबरेज फाइनली एक ऐसी चीज जो इस फोन में काबले तारीफ है वो है इसकी बैटली 24 गंटे से उपर आपका साथ देगी और फटाफ़र चार्ज भी होगी इसमें तो फुल मांक्स IQ NEO 7 कई जगे पे एकडम लाचार वाला फोन लगता है वहीं कुछ जगे पे ठीक ठाक एवरेज फोन भी है बट सब कुछ अगर जोड़ घटा के फाइनल वर्डिक अगर मैं बोलू तो आप इस फोन को तभी लेना जब आपको बढ़िया बैटरी और फास्ट चारजिंग चाहिए हो और बाकी features के साथ compromise करने को आप ready हो तो otherwise competition में और भी बहुत option है बाकी ऐसे एकडम to the point review के लिए मेरा चैनल सबसे best option है so subscribe to my channel and मिलते हैं next video में तब तक के लिए stay connected